कर जाएँगे। कहानी शुरू होती है सर, एक फरवरी 1986 शाम को चार बजकर चालीस मिनट पर जज साहब के एम पांडे साहब पूरा की पूरी केस की सुनवाई कर रहे हैं और सामने देखते हैं कि फ्लैग पोस्ट पे सुबह से एक काला बंदर बैठा है। लोग उसको मूंगफली दे रहे हैं, केला दे रहे हैं, पर वो बंदर नीचे देखने को तैयार नहीं है। जैसे ही रामलला के दरवाजों का ताला खोलने का आदेश होता है, वो बंदर वहाँ से निकल जाता है। उसके बाद जब फैसला आ जाता है तो वहाँ के डीएम और एसएसपी साहब जब पांडे साहब को घर पे पहुँचे, छोड़ने आते तो देखते हैं कि वो काला बंदर वहाँ भी उनके घर पे बैठा है। तब उनको जब के एम पांडे साहब उनको देखते हैं और तो काले बंदर को जब प्रणाम करते हैं और उनको लगता है कि ये देवीय ताकत थी जो आदेश दिलवा रही थी, और उस दिन के बाद वो काला बंदर कभी देखा नहीं गया। दूसरा, के पारासरन साहब, दुनिया के सबसे नामी वकीलों में से एक, जिन्होंने रामलला का सुप्रीम कोर्ट में केस लड़ा at the age of 92 Padma Vibhushan दो बार के अटॉर्नी जनरल रह चुके। जब वो कोर्ट में आते थे तो बिना चप्पल आते थे। उनको जब जज साहब ने बोला कि आप 92 इयर्स के आप बैठ जाइए, तो उन्होंने बोला कि मैं बैठूँगा नहीं, भगवान राम का केस लड़ रहा हूँ तो मैं खड़ा रहकर बिना चप्पल। और शनिवार की शाम जब ये फैसला आता है 2019 9 नवंबर को, तो वो कहते हैं कि ऐतिहासिक फैसला आया कि रामलला के दरवाजे मंदिर का निर्माण होया जाए। तो सोमवार की शाम दिल्ली में सेकंड फ्लोर पे रात को आठ बजकर पैंतालीस मिनट पर तीस से चालीस बंदर वहाँ हुआ। दिल्ली में जहाँ साहब रात को एक बंदर दिखाई नहीं दे, वहाँ तीस से चालीस बंदर उनके सेकंड फ्लोर के टेरेस पे आ गए। वो नाच रहे थे, खुशियाँ मना रहे थे। वो देख के उनके के पारासर ने बोल दिया कि ये साहब कोई देवीय शक्ति थी जो ये सब काम करवा रही थी। अभी जब ये मंदिर बन रहा था तो रामलला की मूर्ति अरुण योगीराज जो मैसूर के हैं, एमबी है और पाँच पीढ़ी से शिल्पकार है, जब मूर्ति बना रहे थे सात महीनों से, तो रोज एक बंदर आता था शाम को चार बजे से चार से पाँच के बीच में। तो उन्होंने थोड़े दिन तो नोटिस नहीं लिया, बाद में देखा कि वो डेली आ रहा है, तो उन्होंने ट्रस्ट कह दिया, तो उन्होंने बोला कि आने दीजिए। और उसके बाद एक बार तिरपाल और दरवाजा बंद किया था तो वो दर, दरवाजा खटखटा के अंदर आया और पूरे सात महीने वो बंदर आता रहा, आता मूर्ति को निहारता और शांति से चला जाता। उसके बाद जब फैसला, जब प्रतिष्ठा हुई 22 जनवरी को, तो आप सुनिए ना कितनी सिक्योरिटी होगी सर। और 23 जनवरी को वापिस एक काला बंदर आया तो लोगों सिक्योरिटी दौड़ी कि भाई कहीं ना कहीं मूर्ति को कोई नुकसान नहीं पहुँचा है, पर वो तो शांत चित्त से आया, दर्शन किया और पूरी दरवाजे से निकल गया। तो साहब हनुमान जी और राम का, और आपको ध्यान है हनुमानगढ़ी में जब आरडीएक्स रखा गया था और पूरा हनुमानगढ़ी को उड़ाने की बात थी, उस समय आपने देखा होगा कि हनुमान जी बंदर के रूप में आए और वो वाटर कूलर के ऊपर तार कट खोल के चले गए थे। तो साहब अयोध्या की रक्षा महावीर हनुमान करते हैं। बोलो सियावर रामचंद्र की जय।